हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे हैं jinn ki choree का दूसरा भाग। पहले भाग में हमने यहाँ तक की कहानी कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं दूसरा भाग। यह सब मैं नहीं जानता पिताजी, लेकिन समय आने पर कथनी को पूरा करके दिखाऊँगा। समय की कसौटी पर कसे बिना मैं तुम पर विश्वास नहीं करूँगा। और दो ही दिन बीते थे कि राजकुमार पवन की परीक्षा की घड़ी आ गई। महाराज, उन भयंकर लुटेरों ने फिर लूटपाट शुरू कर दी। ठीक है, तुम राजकुमार पवन को अपने साथ घटनास्थल पर ले जाओ। वह सैनिक तुरंत ही राजकुमार पवन के सम्मुख जा पहुँचा। राजकुमार, आप उन लुटेरों का सामना अकेले किस प्रकार करेंगे, जबकि एक विशाल जिन लुटेरों का साथ देता है। आज जिन हमारे सम्मुख आने का साहस नहीं करेगा। समझो कि उन लुटेरों का अंत आ गया है। मुझे शीघ्र ही उस स्थान पर ले चलो जहाँ लुटेरे लूटपाट करते हैं। रथ पर सवार राजकुमार पवन घटनास्थल पर जा पहुँचा। ए, बहुत हो चुकी मनमानी, अब मेरा सामना करो, मेरी तलवार तुम्हारे खून की प्यासी हो रही है। अरे, यह अभी तक जीवित है? राजकुमार पवन लुटेरों के सरदार के ऊपर टूट पड़ा। हाँ, मैं अभी तक जीवित हूँ और तुम्हारे मरने तक जीवित ही रहूँगा। ओह, हाय, मार डाला। अब तुम्हारी रक्षा के लिए कोई जिन नहीं आएगा। वह अभी आएगा, देखो। लुटेरों के सरदार का ध्यान ज्यों ही अपनी अंगूठी की ओर गया, वह चौंक उठा। अरे, मेरी अंगूठी, मेरी अंगूठी कहाँ गई? अपने हाथों में पहनी अंगूठी लुटेरों के सरदार को दिखाते हुए राजकुमार ने उस पर तलवार का वार किया। अंगूठी इधर है सरदार, मेरे पास, और तुम्हारा खेल खत्म। आह, ओह, बहुत दिन तक लूटपाट कर ली, अब नरक की यातनाएँ भोगने को तैयार तैयारी करो। सैनिक लुटेरों को घेर कर मार रहे थे। कुछ पकड़े गए और कुछ मारे गए। हाय हाय, सरदार मारे गए, भागो। एक सैनिक ने महाराज चतुर्भुज को शुभ समाचार दिया। महाराज, राजकुमार पवन ने लुटेरों के सरदार का अंत कर दिया। तमाम लुटेरे पकड़े गए। आश्चर्य, हमें विश्वास नहीं हो रहा है। जो लुटेरे पिछले कितने ही वर्षों से अंबिकापुर में आतंक बने हुए थे, उन्हें पवन ने समाप्त कर दिया। हाँ महाराज, ये सच है। राजकुमार पवन के महल में पहुँचते ही महाराज ने उसे गले लगा लिया। पवन बेटे, तुमने राज्य की सबसे बड़ी विपत्ति को तो दूर कर दी, अब उस राक्षस का अंत भी कर डालो जो दूसरे विपत्ति है। जो आज्ञा पिताजी। पवन बेटे, राक्षस का अंत करने के लिए जितनी सेना चाहे ले जाओ। पिताजी, मुझे सेना की नहीं, केवल आपके आशीर्वाद की आवश्यकता है।
मुझे आज्ञा दीजिए पिताजी कि मैं मानव भक्षी राक्षस का अंत कर सकूँ। सदैव विजयी रहो। राजकुमार पवन एक बार फिर निकल पड़ा। लुटेरों के बाद अब मानवभक्षी राक्षस के नागरिकों ना, राक्षस भक्षी से नागरिकों को राहत दिलवानी होगी। इस इस बार इस बार इस बार तह राज्य के ऊपर आतंक बनकर छाई दूसरी विपत्ति मानवभक्षी राक्षस का अंत कर देने के उद्देश्य से निकला था। जिस प्रकार लुटेरों का अंत किया, उसी प्रकार मानवभक्षी राक्षस का भी काम तमाम कर दूँगा। अंबिकापुरी के वासी इसके बाद आतंक रहित हो जाएँगे। घोड़े पर लंबी यात्रा के पश्चात वह बियाबान जंगल में जा पहुँचा। इतनी दूर आ गया, लेकिन राक्षस के दर्शन अभी तक नहीं हुए। थोड़ी देर रुककर आराम कर लेता हूँ। संभव है कोई यात्री इधर से निकले तो उसे राक्षस के बारे में पूछ लूँगा। लंबी यात्रा के कारण उसे नींद आने लगी। आह, यह आलस मुझे इतना क्यों आता है? मन कर रहा है सो जाऊँ। और आलसी राजकुमार को शीघ्र ही नींद ने धर दबोचा। खर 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 खर। निकट ही मानव भक्षी राक्षस अपना शिकार कर रहा था। Who who हा, आज पेट भर जाए जाएगा मेरा। ओह आह मरा, ओह आह मैं हफ हफ मर जाऊँगा। पहले व्यक्ति की हड्डियाँ तक चबा जाने के उपरांत राक्षस ने दूसरे व्यक्ति की तरफ़ हाथ बढ़ाया। राक्षस जी, आप मेरे साथी को खा खा गए, अब मुझे छोड़ दीजिए। किसी को नहीं छोड़ूँगा। हा हा हा, मरो तुम भी मरो और मेरा पेट भरो। आ राक्षस दूसरे आदमी को भी चबा गया। आज तो पेट भर गया। ऐसे ही शिकार नित्य प्रति मिल जाया करे तो अपना कल्याण हो जाए। हा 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 हा, कैसा सुखद जीवन है। मानव भक्षण में कैसा आनंद आता है। कितना कोमल मांस और कैसा मीठा रक्त। घूमता हुआ मानवभक्षी राक्षस अनायास ही उस ओर निकल आया जिधर राजकुमार पवन निद्रा में लीन था। खर खर, अरे यह कौन मूर्ख मेरी सीमा में बेखबर सो रहा है? चलो जो भी है शिकार को ले ले चलो। अभी भूख लगी अभी भूख लगी नहीं, इसीलिए इसे ले चलकर कैद खाने में डाल दिया जाए। राक्षस ने थककर सोए राजकुमार पवन को एक ही हाथ से पकड़कर ऊपर उठा लिया। Who who हा, उफ, यह सब क्या है? मानव भक्षी राक्षस राजकुमार पवन को उठाकर वहाँ से चलता बना। यह तुम्हारी मौत का इंतजाम है बालक। अगर अभी मेरा पेट भरा ना होता तो तुम्हें इसी स्थान पर मौत दे देता। हा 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 हा। अच्छा तो तुम ही वो राक्षस हो जिसने अंबिकापुरी में अपना आतंक फैला रखा है? हाँ, मैं ही वह राक्षस हूँ।
ज़मीन इतनी दूर है कि मैं अंगूठी रगड़कर जिन को बुला नहीं बुला भी नहीं सकता। Who who हा, देखो बालक, इस जलाशय में इतने सारे मगरमच्छ हैं, यह सब मेरे मित्र हैं। शैतान के मित्र शैतान। मानवभक्षी राक्षस राजकुमार पवन को लेकर उस जलाशय को पार करने लगा जिसमें अनगिनत मगरमच्छ मज़े से तैर रहे थे। अगर मैं अभी तुम्हें इस जलाशय में उतार दूँ तो तुम्हारी एक एक बोटी के लिए इन मगरमच्छों में जंग होने लगेगी। यहाँ भी अंगूठी घिसने का कोई उपाय नहीं। यह राक्षस का बच्चा मुझे एक भी अवसर नहीं दे रहा है। राक्षस ने जलाशय पार कर लिया। यहाँ से मेरा कारागार शुरू होता है। चलो तुम्हें दिखाता हूँ। राक्षस का भी कारागार है? आश्चर्य! यह राक्षस का बच्चा किस प्रकार एक बार मुझे मुक्त कर दे तो कुछ करूँ। गुफा के अंदर राक्षस का कारागार था। हा हा हा, यह है वे शिकार जिन्हें मैं उस दिन खाता हूँ जिस दिन कोई शिकार नहीं मिलता। अब ना मालूम यह राक्षस मेरा क्या करेगा। राक्षस ने राजकुमार पवन को भी कारागार में धकेल दिया। तुम भी इस उस दिन मेरा भोजन बनोगे बालक जिस दिन मैं भूखा रह जाऊँगा। तुम मुझे खा सको ऐसा अवसर नहीं दूँगा तुम्हें दुष्ट। मेरी चेतावनी सुन लो, इस इस कारागार से तुम बाहर आ सकते हो लेकिन जलाशय से होकर उस पार जीवित नहीं निकल सकोगे। मगरमच्छ तुम्हें चीरकर खा जाएँगे, इसीलिए कभी भागने की कोशिश मत करना। राक्षस राजकुमार पवन को कारागार में डालकर चल गया। डरो नहीं मित्रों, अब मैं आ गया हूँ, इसीलिए राक्षस नामक शैतान तुमसे दूर हो जा हो हो गई है। वह तुम्हें भी खा जाएगा। यूँ समझो कि राक्षस का अंत आ पहुँचा है। आश्चर्य, विश्वास नहीं होता। तुम लोग निश्चित ही कैद से मुक्त होना चाहोगे। मैं तुम्हें इसी समय मुक्त करा सकता हूँ। जो कुछ तुम कह रहे हो वह एक असंभव कार्य है। इस राक्षस का भोजन है भोजन है, राक्षस का भोजन ही रहेंगे। हम राक्षस के भोजन हैं, हैं राक्षस का भोजन ही रहेंगे। हाथ कंगन को आरसी क्या अभी आज़ाद किए देता हूँ। राजकुमार ने अंगूठी फर्श पर घिसी। सू और अगले ही पल ठहाके लगाता हुआ जिन उपस्थित हुआ। ही ही हा हा, क्या हुक्म है मेरे आका? हम सभी को बाहर जलाशय के पास पहुँचा दो। जिन ने कारागार का द्वार उखाड़कर सबको स्वतंत्र करा दिया। आप सभी लोग मेरी हथेली पर आ जाएँ। आओ मित्रों, निर्भय होकर आओ। सभी कैदी जिन की हथेली पर सवार हो गए। किसी को उड़ किसी को डरने की आवश्यकता नहीं। आप लोगों की भांति यह जिन भी मेरा मित्र है, सपना सा प्रतीत होता है। हवा में उड़ता हुआ जिन उन सभी को जलाशय के पार ले गया। क्यों मित्रों, अब विश्वास आ आया मेरी बात पर? हाँ, अब हमें विश्वास हो रहा है कि हम राक्षस के पंजे से बच जाएँगे। जलाशय के दूसरे दूसरे छोर पर जिन ने उन सभी लोगों को नीचे उतार दिया। और मित्रों, तुम सब स्वतंत्र हो, अपने अपने घर जाओ, मैं राक्षस का अंत करके ही आऊँगा। अचानक कोई यहाँ से बचकर नहीं जा सकेगा, मैं सबको मार डालूँगा, सबको। हुआ। भयभीत कैदी छुपकर जिन और राक्षस के युद्ध देख रहे थे। थोड़ी देर यह राक्षस और ना थोड़ी देर यह राक्षस और ना आता तो हम सब निकल जाते। अगर यह दुष्ट मारा ना गया तो हम सब मारे जाएँगे। जिन राक्षस को संभलने का एक भी अवसर नहीं दे रहा था। इस वार को भी संभालो। ओह, मार डाला। गिरने के बाद राक्षस एक बार फिर संभलकर सामने आ पहुँचा। बेटे राक्षस, बहुत खेल हो चुका। सोचता हूँ कि अब तुम्हें यमराज के पास पहुँचा दूँ। यमराज को मुझसे भय लगता है। दौड़कर राक्षस ने जिन की छाती में अपने सिर मार दिया। तुम्हारे सिर के सींग टूट जाएँगे, लेकिन मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा। अब संभल मेरा वार। हूँ। भड़ाक हुच। जिन क्रोध क्रोधित अवस्था में वृक्ष के वार पर वार करता चला गया। तुम्हारी मृत्यु मेरे ही हाथों लिखी थी। हाय मरा डाला, छोड़ दो मुझे। एक और खड़ा राजकुमार जिन और राक्षस का युद्ध देख रहा था। अब अब शेर को सवा शेर मिलता है तब बात बनती है। निरीह मानव को मारने वाला आज मौत के कगार पर आ पहुँचा है। उधर तुम्हें छोड़ दूँ? कभी नहीं राक्षस महाशय, कभी नहीं। तुम्हें तो मरना ही है, ले मरो। इस बार जिन का वार खतरनाक साबित हुआ। उसके प्रचंड आघात ने राक्षस का सिर फोड़ दिया। Who who ही हा आ भड़ाक। चलो इस शैतान का तो अंत हुआ। अब अंबिकापुरी के वासी निश्चिंत हो होकर भी घूम फिर सकते हैं। उधर राजमहल में क्या समाचार लाए हो? महाराज की जय हो। राजकुमार पवन उस उद्दंड राक्षस का वध करके वापस लौट रहे हैं। यह अत्यंत सुखद समाचार है। राजकुमार कहाँ है? हम तुरंत ही उनसे मिलना चाहते हैं। राजकुमार पवन के पहुँचने पर हजार हजारों हजार वर्ष की जियो बेटे, तुम्हारी वीरता की गाथा चारों दिशाओं में गूंजने लगे। आपका आशीर्वाद रहा तो आपकी प्रत्येक इच्छा पूर्ण होगी पिताश्री। तुमने राज्य की सभी विपत्तियाँ दूर कर दी। अब उस नदी की विपत्ति से अंबिकापुरी और मुक्त और मुक्त कर दो, जो बाढ़ आने पर विनाश फैला जाती है। जो आज्ञा पिताजी। और फिर इस इस नदी की विपत्ति से अंबिकापुर को किस प्रकार मुक्ति दिलाई जाए? अपने मित्र जिन से जिन से ही सहायता प्राप्त की जाए, यह अवश्य कोई ना कोई मार्ग निकाल निकाल लेगा। अद्भुत अंगूठी एक बार फिर घिसी गई। नदी के बाढ़ के ऊपर जिन की ही शक्ति चल सकती है। हुआ क्या हुक्म है मेरे आका? इस बार एक कठिन कार्य आ गया है, मालूम नहीं तुम कर पाओगे या नहीं। मेरे आका, मेरी शक्ति के ऊपर संदेह मत कीजिए, बताइए वह कठिन कार्य कौन सा है? इस नदी में जब बाढ़ आती है, अंबिकापुर में विनाश छा जाता है। अगर यह नदी थोड़ी दूर हो जाए तो? इतनी छोटी सी बात और मेरे आका परेशान। अब भी लीजिए, अभी आप अपने दास की शक्ति देखेंगे। जिन ने अपनी असीमित शक्ति का ही नहीं बल्कि अपनी तीव्र बुद्धि का भी परिचय दिया। उसने एक पहाड़ उखाड़कर नदी के मार्ग में डाल दिया, जिससे नदी का मार्ग परिवर्तित हो गया। वाह, क्या योजना बनाई है जिन ने। अब नदी का मार्ग स्वतः परिवर्तित हो जाएगा। इस विशाल पर्वत के प्रतिरोध से अब कोई प्रभाव भी प्रभाव भी कम रहेगा। और कोई हुक्म मेरे आका? नहीं, फिलहाल कोई हुक्म नहीं। जब तुम्हारी आवश्यकता होगी तुम्हें बुला लूँगा। जिन उड़ता हुआ आकाश में विलीन हो गया। तुम्हें लुटेरों के सरदार से चुराकर आज मैं प्रत्येक जटिल से जटिल कार्य में सफलता प्राप्त कर रहा, करता जा रहा हूँ। तुम्हारा धन्यवाद। फिर राजकुमार राजमहल की तरफ़ चल दिया। राजकुमार पवन की इस उपलब्धि की खबर सुनकर महाराज फूले ना समाये और कुछ ही दिनों बाद उन्होंने राजकुमार का राज्याभिषेक कर दिया। बेटे, आज से तुम अंबिकापुरी के राजा हुए। जनता के सुख दुख का ध्यान रख रखना राजा का प्रथम कर्तव्य होता है। आप निश्चिंत रहिए पिताजी। किसे धन्यवाद दूँ, चोरी के जिन को अथवा लुटेरों के सरदार को? समाप्त। चलिए दोस्तों, ये अच्छी सी कहानी यहाँ समाप्त होती है। मिलते हैं फिर किसी अच्छे से कहानी के अच्छे से भाग में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं फिर किसी अच्छे से कहानी के अच्छे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।